EduSeeker में आप सभी का स्वागत है। Democracy का आपने फेमस कोट तो सुना होगा, democracy is government of the people, by the people and for the people. In short ये लोग ही हैं जिनकी गवर्नमेंट होती है, जिनके द्वारा चलाई जाती है और जिसके लिए गवर्नमेंट काम करती है। Which means real power democracy में लोगों के हाथ में होती है। लेकिन Elite थ्योरी कहती है कि ये एक मिथ है, लोगों के हाथ में कभी रियल पावर होती नहीं है। तो कैसे कहती है कि वो Democracy एक मिथ है? Elite थ्योरी के अकॉर्डिंगली Democracy में लोग रिप्रेजेंटेटिव नहीं चुनते, अपने लीडर को नहीं चुनते। क्यों? क्योंकि रिप्रेजेंटेटिव एक्चुअली voters पर अपने आप को इम्पोज करते हैं, यानी voters के थॉट को मैनिपुलेट करते हैं। लोग अपनी मर्जी से रिप्रेजेंटेटिव एक्चुअली नहीं चुन रहे हैं। लोगों के पास सिर्फ ये चॉइस है कि वो डिफरेंट Elite तो चूज़ करते हैं, लेकिन उन्हें Democracy में किसी ना किसी Elite को चुनना ही होगा वोट देकर। तो Elite बेसिकली माइनॉरिटीज़ में होते हैं जो मेजोरिटी के ऊपर रूल करते हैं। किस बेसिस पर? अपने टैलेंट्स के बेस पर, अपनी एबिलिटी के बेस पर। Elite के पास कुछ ऐसी सुपीरियर क्वालिटीज़ होती है जो बाकी लोगों के पास नहीं होती है, इसलिए वो दूसरे लोगों को आसानी से रूल कर पाते हैं, उन पे राज कर पाते हैं। तो Elite थ्योरी को डेप्थ में समझने के लिए हमें समझना होगा कि Elite थ्योरी के मेन थिंकर्स कौन से थे और उनके मेन आर्ग्यूमेंट कौन से थे। सबसे पहले नाम आता है Vilfredo Pareto का। Pareto का जो फेमस वर्क है द माइंड एंड सोसाइटी, जो 1916 में पब्लिश होता है, इसमें वो Elite थ्योरी देते हैं। और सबसे पहले वो ये कहते हैं कि सोसाइटी में जो असमानता है, इनइक्वालिटी है, वो काफ़ी नेचुरल है, यानी हर समाज में इनइक्वालिटी होगी होगी। जो हम इक्वालिटी का सपना देखते हैं वो अपने आप में एक झूठ है, एक यूटोपिया है। हम समाज में कभी इक्वालिटी नहीं लेकर आ सकते, क्योंकि कुछ समाज में ऐसे इंडिविजुअल होंगे जो दूसरे लोगों से हमेशा सुपीरियर होंगे अपने टैलेंट्स के बेस पर, अपने नॉलेज के बेस पर, अपने वेल्थ के बेस पर, और यही इंडिविजुअल है जो दूसरे लोगों पर शासन करेंगे, जो Masses के ऊपर शासन करेंगे, राज करेंगे। इसलिए हर सोसाइटी में दो क्लासेस पाई जाती है। एक हायर स्ट्रेटम की क्लास जिसमें गवर्निंग और नॉन गवर्निंग Elite होते हैं, जिसका मतलब है वो Elite एक जो पावर में है और दूसरे Elite जो ऑपोजिशन में है, अभी पावर में नहीं आए हैं, जिसे नॉन गवर्निंग Elite कहते हैं Pareto। और दूसरे होंगे लोअर स्ट्रेटम की क्लास जिसमें Masses पाए जाएंगे, आम लोग पाए जाएंगे, जिसमें Elite बिल्कुल नहीं होंगे। तो Pareto आगे चल के अपनी थ्योरी में ये बताते हैं कि हमेशा सोसाइटी में सर्कुलेशन ऑफ Elite होती आई है। हिस्ट्री जो है वो एक ग्रेवयार्ड है अरिस्टोक्रेसीज की, मतलब जितना भी इतिहास रहा है, जो भी पास्ट रहा है, वो Elite के बारे में तो है, वो सारा अरिस्टोक्रेसीज के बारे में तो है। तो ये सर्कुलेशन ऑफ Elite होती कैसे है, किस लेवल पर होती है? Pareto कहते हैं सबसे पहले ये सर्कुलेशन ऑफ Elite जो होती है वो होती है जब लोग नॉन Elite से Elite बनते हैं, यानी लोअर स्ट्रेटम से हायर स्ट्रेटम की तरफ मूव करते हैं।
और दूसरी सर्कुलेशन होती है जो गवर्निंग Elite और नॉन गवर्निंग Elite के बीच में होती है, यानी विद इन हाईएस्ट स्ट्रेटम में ये सर्कुलेशन ऑफ Elite होती है। जब गवर्निंग जो रूल कर रहे हैं, शासन कर रहे हैं समाज पर, अपनी पावर को गवा बैठते हैं और जो ऑपोजिशन में थे अब उनको पावर मिल गई, अब वो शासन कर रहे हैं। नॉन गवर्निंग वाले गवर्निंग बन गए और गवर्निंग वाले नॉन गवर्निंग बन गए, तो इसे सर्कुलेशन ऑफ Elite कहते हैं। लेकिन अभी भी आंसर नहीं मिला हमें कि ये सर्कुलेशन ऑफ Elite होती कैसे है। तो इसके लिए Pareto कहते हैं ये सर्कुलेशन तब होती है जब रेजिड्यूज़ और डेरिवेटिव्स में कुछ इम्बैलेंस होता है। रेजिड्यूज़ और डेरिवेटिव की जो थ्योरी है पहले उसको समझ ले वो क्या है। रेजिड्यूज़ अकॉर्डिंग टू Pareto वो लॉजिकल एक्शंस होते हैं और डेरिवेटिव कुछ नॉन लॉजिकल एक्शन होते हैं। लॉजिकल एक्शन वो होते हैं जिसमें कुछ एंड को हम अचीव करना चाहते हैं, जिसमें हम कुछ किसी पर्पस को अचीव करना चाहते हैं, और नॉन लॉजिकल एक्शन ह्यूमन द्वारा वो एक्शंस होते हैं जिसमें किसी कोई पर्पस नहीं होता, जिसमें किसी एंड को वो अचीव नहीं कर रहे, वो सेंटीमेंट्स के बेस पे होते हैं। तो Pareto फर्दर ये समझाते हैं कि जो रेजिड्यूज होते हैं वो छः तरह के होते हैं, यानी ह्यूमन अगर कोई भी लाइफ में एक्शन लेते हैं तो उसके पीछे जो मोटिवेशन काम करती है उसके पीछे वो सिक्स रेजिड्यूज होते हैं या सिक्स एलिमेंट्स होते हैं। उनमें सबसे पहला जो रेजिड्यू होता है वो होता है कॉम्बिनेशन का। कॉम्बिनेशन का मतलब ये है कि आप हमेशा इनोवेटिव सोचते हो, इन्वेंट करते हो, रिस्क लेने के लिए तैयार हो। इस एलिमेंट को Pareto ने फोक्स का एलिमेंट कहा है। और सिमिलरली दूसरा एक एलिमेंट है, दूसरा रेजिड्यू है जिसे वो परसिस्टेंस कहते हैं या कंसोलिडेशन कहते हैं, जिसमें आप जो भी ट्रेडिशनली चीज़ें चलती आ रही है उसी को फॉलो करते हो और उसी को और भी ज़्यादा कंसोलिडेट करने की कोशिश करते हो। Pareto इस एलिमेंट को लॉयन का एलिमेंट कहते हैं। ये फोक्स और लॉयन की जो कैटेगराइजेशन है बिल्कुल मैकियावेली ने भी ऐसे की थी और Pareto भी अपने elites में ये दो रेजिड्यूज़ को देखते हैं। इसके साथ तीसरा रेजिड्यू Pareto कहते हैं एक्सप्रेसिवनेस का, आप अपनी फीलिंग को कैसे एक्सप्रेस करते हो। सोशेबिलिटी, आप लोगों के साथ कैसे मिल के रहते हो, कैसे उनके साथ जुड़ते हो। Sociability is the fourth residue. Fifth residue है इंटीग्रेशन, आप अपनी जो अच्छी छवि है, गुड सेल्फ इमेज, उसको कैसे बनाए रखते हो समाज में। और सिक्स्थ एलिमेंट है सेक्स, यानी सेक्सुअल प्लेजर आपको कैसे मोटिवेट करते हैं। Elite कहते हैं कि एक्चुअली जो पहले दो रेजिड्यू हैं, कॉम्बिनेशन एंड परसिस्टेंस, यानी फोक्स और लॉयंस वाले जो दो रेजिड्यू हैं, अगर इनमें इम्बैलेंस हो जाए तो सर्कुलेशन ऑफ Elite होता है। मतलब किसी Elite में अगर फोक्स वाला रेजिड्यू ज़्यादा बढ़ जाता है और लॉइन वाला रेजिड्यू कम हो जाता है तो इसका मतलब फिर भी सर्कुलेशन ऑफ Elite होगा। जहाँ फिर इसका उल्टा, अगर किसी Elite में लॉइन वाला रेजिड्यू ज़्यादा हो गया और फोक्स वाला रेजिड्यू कम है तो तभी भी सर्कुलेशन ऑफ Elite होगा। तो सर्कुलेशन ऑफ Elite का सबसे मेन रीज़न Pareto ये बताते हैं।
अब हम चलते हैं सेकंड थिंकर की ओर, गाइटिनो Mosca. ये भी Elite थ्योरी को ही फर्दर प्रोपोगेट करते हैं और इनकी जो मेन बुक है वो है the ruling class, जो 1939 में आती है। ये कहते हैं कि अब तक समाज में सिर्फ दो क्लासेस ही एग्जिस्ट करती आ रही है। एक वो क्लास होती है जो शासन करती है, जो रूल कहती है, जिसको Mosca रूलिंग क्लास कहते हैं, और दूसरी क्लास वो होती है जिस पे शासन किया जाता है, क्लास दैट is ruled, जिसे Mosca रूल्ड क्लास कहते हैं। और रूलिंग क्लास हमेशा ही माइनॉरिटी में होती है और वो पॉलिटिकल फंक्शन को परफॉर्म करती है, decision-making में पार्टिसिपेट करती है, पावर को मोनोपोलाइज करती है। रूलिंग क्लास का ये काम है, जो बेसिकली Elite क्लास है। और रूल्ड क्लास जो है वो डायरेक्टर की जाती है, कंट्रोल्ड की जाती है बाय the ruling class, मतलब जो शासन कर रही है वो Masses पे राज करती है, रूल्ड क्लास पर राज करती है, ये Mosca कहना चाहते हैं। तो Mosca भी सर्कुलेशन ऑफ Elite की थ्योरी में बिलीव करते हैं, लेकिन वो Pareto की तरह रेजिड्यूज या डेरिवेटिव जैसी थ्योरीज नहीं देते। वो सिंपली कहते हैं कि रूलिंग क्लास जब अपनी कमांड या पॉलिटिकल कंट्रोल को खो बैठती है तब Elite सर्कुलेशन होती है। या जो रूलिंग क्लास है वो Masses को जो वैल्यूएबल सर्विसेज देना चाहती है वो नहीं दे पा रही और Masses की जो नीड्स है, जो एस्पिरेशन है, जो उनके इंटरेस्ट है, उनको पूरा नहीं कर पा रही, तभी भी रूलिंग क्लास जो है वो अपनी पावर गंवा बैठती है और इसकी वजह से सर्कुलेशन ऑफ Elite होती है। ये Mosca का कहना है। अब हम बात करते हैं Robert Michels की। ये जाने जाते हैं अपने फेमस कोट के लिए आयरन लॉ ऑफ ओलिगार्की। इनका मेन वर्क है political parties, a sociological study of oligarchy tendencies of modern democracies, जो 1911 में पब्लिश होती है। आयरन लॉ ऑफ ओलिगार्की में Robert Michels हमें ये समझाना चाहते हैं कि दुनिया में जितनी भी ऑर्गेनाइजेशन है, चाहे वो कितनी भी डेमोक्रेटिक प्रैक्टिसेस को फॉलो कर ले, चाहे कितनी भी इक्वालिटी या समानता का नारा लगा ले, उसमें भी फिर भी कोई ना कोई ऐसे Elite होंगे, कुछ ऐसे चंद लीडर होंगे जो ओलिगार्की क्रिएट कर लेंगे। कहने का मतलब है वो पावर को अपने हाथ में ले लेंगे और दूसरे लोगों को कमांड करने लगेंगे, दूसरे लोगों को राह दिखाने लगेंगे या दूसरे लोगों के बिहाफ पर डिसीजन लेने लगेंगे। ये Robert Michels कहते हैं। सो इसका मतलब है ये ओलिगार्की का जो लॉ है ये अपने आप में आयरन लॉ है। ओलिगार्की हमें हर समाज में मिलेगी, हर ऑर्गेनाइजेशन में मिलेगी। वो कंट्री ने किसी भी तरह की फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को एक्सेप्ट किया हो, फिर भी हमें वहाँ पर ओलिगार्की मिलेगी ही मिलेगी। उसका रीज़न है क्योंकि जो मेजॉरिटी ऑफ ह्यूमन बींग्स हैं, Robert Michels कहते हैं, वो जहाँ तो एपैथेटिक है, इंडोलेंट है या स्लेविश है। इसका मतलब है कि वो टैलेंटफुल नहीं है, उनमें कुछ ना कुछ कमियां होती है, वो अपनी गवर्नमेंट बनाने में सक्सेसफुल नहीं हो सकते, वो सेल्फ गवर्नमेंट नहीं बना सकते। उनको हमेशा ही किसी लीडर से उम्मीद रहेगी कि हमें वो राह दिखाए, हमें वो रास्ता दिखाए कि अब हमें क्या करना चाहिए। वो लीडर्स पर डिपेंड रहते हैं और ओलिगार्की जो है उसको सबमिट कर देते हैं, यानी फ्यू लीडर्स जो उन्हें वो स्ट्रॉन्ग दिखाई देते हैं वो सारी पावर उनके हवाले कर देते हैं, वो गवर्नमेंट क्रिएट करते हैं लीडर्स और उनके बिहाफ पर, लोगों के बिहाफ पर डिसीजन लेते हैं। नेक्स्ट थिंकर है James Burnham. उनकी मेन बुक है द मैनेजरियल रेवोल्यूशन जो 1931 में पब्लिश होती है।
मार्क्सिस्ट की थ्योरी से इंस्पायर होकर वो इस थ्योरी को लेकर आते हैं। वो ये कहते हैं कि जब कैपिटलिज्म शुरुआत में आता है तो तब जो बिजनेस चला रहे हैं, जो ऑनर्स है बिजनेस के, वो खुद ही बिजनेस को चला रहे हैं, ऑनर्स भी है और उसी बिजनेस को मैनेज भी कर रहे हैं, उसी बिजनेस के मैनेजर्स भी हैं। लेकिन जैसे जैसे उनका बिजनेस ग्रो होने लगता है, वो पाते हैं कि इस बिजनेस को मैनेज करना डिफ़िकल्ट हो रहा है, इसलिए वो अपना जो बिजनेस है प्रोफेशनल मैनेजर्स के हाथों में सौंप देते हैं। यानी अब प्रोफेशनल मैनेजर उनके बिजनेस को मैनेज करेंगे। और जैसे जैसे प्रोफेशनल मैनेजर उनके बिजनेस को मैनेज करने लगते हैं, कैपिटलिस्ट रूल्ड क्लास जो है वो डिस्प्लेस की जाती है मैनेजरियल Elite क्लास के साथ। यानी वो मैनेजरियल प्रोफेशनल अब बिजनेस में ज़्यादा डोमिनेट करने लगे हैं, डिसीजन मेकिंग करने लगे हैं, उसको कंट्रोल करने लगे हैं। इसी तरह गवर्नमेंट में James Burnham भी इस आइडिया को गवर्नमेंट के लेवल पर भी इम्प्लीमेंट करते हैं। वो कहते हैं कि ऐसे ही जो हमारे रिप्रेजेंटेटिव होते हैं जिनका काम है लॉ को बनाना, और जो एग्जेक्टिव होते हैं, जो ब्यूरोक्रेसी है जो एक्चुअली लॉ को इम्प्लीमेंट करती है, एग्जेक्टिव ब्रांच गवर्नमेंट की ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने लगती है और लेजिस्लेशन लॉ मेकिंग ब्रांच जो गवर्नमेंट की है वो इतनी इंपॉर्टेंट नहीं रह जाती। इस तरह से हर एक कंट्री में हम देखते हैं कि ब्यूरोक्रेसी जो है डोमिनेट करने लगती है। वो ब्यूरोक्रेसी जिसको मिनिस्टर सपोर्ट करते हैं, पॉलिटिशियन सपोर्ट करते हैं, एक्चुअल में ग्राउंड लेवल पर वही काम करने लगती है, वही उनके बिहाफ में जो है डिसीजन को इम्प्लीमेंट कर रही है। तो James Burnham मैनेजरियल रेवोल्यूशन में 1931 में जो बुक पब्लिश होती है अपनी इस थ्योरी के माध्यम से ये बताते हैं। नेक्स्ट थिंकर आते हैं C. Wright Mills, जो जाने जाते हैं अपने फेमस बुक की वजह से जिसका नाम है द Power Elite, जो 1959 में पब्लिश होती है। इस बुक के माध्यम से वो यूएसए की स्टडी करते हैं और अपनी Elite थ्योरी को प्रोपोगेट करते हैं। वो ये कहते हैं कि Elite इसलिए रूल नहीं करते क्योंकि उनमें कुछ सुपीरियर क्वालिटी होती है, उनमें कुछ टैलेंट्स होते हैं, नहीं, वो इसलिए रूल करते हैं क्योंकि वो समाज के उन इंस्टीट्यूशन में पावर होल्ड कर रहे हैं, उन इंस्टीट्यूशन की बड़ी-बड़ी पोजीशन पर बैठे हैं जो इंस्टीट्यूशन अपने आप में पावरफुल होते हैं। तो यूएसए में वो कहते हैं ऐसे तीन मेजर इंस्टीट्यूशन हैं, एक कॉरपोरेशन, दूसरा मिलिट्री और तीसरा फेडरल गवर्नमेंट। और इन तीनों इंस्टीट्यूशन के जो मेन हेड हैं वही एक्चुअली पूरी कंट्री को चला रहे हैं। वो सारे इंपॉर्टेंट इश्यूज़ और जो भी डिसीज़न लेने होते हैं अमेरिका के लोगों के लिए वो ले रहे हैं, वो एक्चुअली पावर को मोनोपोलाइज कर रहे हैं अमेरिका में। Power Elite का मतलब यही है कि वो Elite जो पावर में है, जो इंस्टीट्यूशन चला रहे हैं और इंस्टीट्यूशन के हेड है, वो पूरी तरह से इस सोसाइटी को कंट्रोल कर रहे हैं। तो वो बड़े स्किलफुली तरीके से सोसाइटी को कंट्रोल करते हैं मास मीडिया के जरिए से और मैनिपुलेट करके। और ये भी इसमें ध्यान रखने वाली बात है कि C. Wright Mills कहते हैं कि अगर ये तीन इंस्टीट्यूशन के जो की हेड हैं, जिनके पास मेन पावर है, लोग समझते हैं कि शायद इनमें कुछ अनबन होगी और ये इंडिपेंडेंट या ऑटोनमसली इंडिविजुअली काम कर रहे होंगे। नहीं, ये तीनों एक कोहेसिव ग्रुप है, मिलकर कंट्रोल कर रहे हैं अमेरिकन सोसाइटी को। ये बुक 1959 के टाइम पर पब्लिश हुई थी और उनकी ऑब्जर्वेशन के अकॉर्डिंगली Elite थ्योरी में power elite most important thing है। देन थ्योरी आती है Democratic Elitism की। जो पिछली हमने थ्योरीज पढ़ी वो सारे क्लासिक Elite थ्योरीज थे और किसी तरह से Democratic Elitism थ्योरी उन थ्योरी को चैलेंज करती है और उसी थ्योरी को एक्सपेंड भी करती है। सबसे पहले तो ये थ्योरी ये कहती है कि democracy मिथ नहीं है, ये अपने आप में एक गलत धारणा है और ये मानना कि democracy नहीं एग्जिस्ट करती कहीं पर भी, democracy के प्रिंसिपल एग्जिस्ट नहीं करते क्योंकि लोगों के पास पावर हो नहीं सकती, लोग शासन नहीं चला सकते, लोग गवर्नमेंट क्रिएट नहीं कर सकते, Masses के पास वो क्वालिटीज़ नहीं होती है, ये सारी बातें जो है गलत है। Democratic Elitism वाले ये मानते हैं। वो ये मानते हैं कि पॉलिटिकल पार्टीज़ होती है जो Masses की वोट्स के लिए कम्पीट करती है, जिसको Masses की वोट्स मिलती है वो शासन करता है, ये हम जानते हैं। Elites जो है एक ऐसा वर्ग नहीं है जो क्लोज है कि Masses कभी Elite बन नहीं सकते। Elite हमेशा एक ओपन वर्ग रहा है। मेरिट के बेस पर आप भी वो स्किल एक्वायर कर सकते हो और आप भी Elite बन सकते हो। और इसके साथ Democratic Elitism वाले ये कहते हैं कि मास जो है वो किसी तरह से रूलिंग में भी पार्टिसिपेट करती है, समाज की जो रूलिंग है, शासन, उसमें भी पार्टिसिपेट करती है। वो एक्चुअली elites को चुनती है कि कौन से Elite को चुना जाना चाहिए। इस तरह से वो कंक्लूसिवली आर्ग्यूमेंट करते हैं कि Democratic Elitism ये कहता है कि Elite democracy के कोई अगेंस्ट नहीं है, वो एक्चुअली democracy को प्रोटेक्ट करते हैं। Democratic Elitism के अजम्पशन को और भी अच्छे तरह से हमें तब समझ आती है जब Karl Mannheim अपने आर्ग्यूमेंट देते हैं। उनका फेमस वर्क है आइडियोलॉजी एंड यूटोपिया, जो 1929 में पब्लिश होता है। Karl Mannheim के अकॉर्डिंगली कि चाहे जिस सोसाइटी में elites मेजर डिसीजन लेते हैं, policy को शेप करते हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि वो सोसाइटी अब डेमोक्रेटिक नहीं रही क्योंकि वहाँ पर Masses पार्टिसिपेशन कम है, Elite उनके बिहाफ पर डिसीजन ले रहे हैं। Karl Mannheim के अकॉर्डिंगली जहाँ पर मास democracy होती है वहाँ पर सारे इंडिविजुअल गवर्नमेंट के decision-making में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते, ठीक है, वो अपनी एक अलग से गवर्नमेंट नहीं बना सकते, उन्हें किसी लीडर्स को चुनना होता है। तो हमें ये कहना ही गलत है कि जहाँ पर इंडिविजुअल पार्टिसिपेट ही नहीं कर सकते वहाँ पर democracy नहीं है। एक्चुअली वो लीडर्स को फोर्स कर सकते हैं कि उनके बिहाफ पर डिसीजन लिया जाए। अगर वो डिसीजन नहीं लेते वो उनको रिमूव भी कर सकते हैं चुने हुए अपने लीडर्स को। कहते यही तो है democracy की खासियत, जबकि ये सारी चीज़ें हम किसी डिक्टेटर सोसाइटी में या डिस्पोटिक सोसाइटी में नहीं कर सकते, democracy में कर सकते हैं। हम लीडर को फोर्स कर सकते हैं कि वो जो डिसीजन ले रहे हैं वो लोगों के वेलफेयर के लिए, लोगों के फेवर में डिसीजन ले। Karl Mannheim ये कहना चाहते हैं। Democratic Elitism की थ्योरी को सपोर्ट करने वाले सेकंड थिंकर है Joseph Schumpeter. इनका फेमस वर्क है कैपिटलिज्म, सोशलिज्म एंड democracy, जो 1942 में पब्लिश होता है। Schumpeter हमें ये बताते हैं कि डेमोक्रेटिक सोसाइटी में लोगों का रोल ये नहीं होता कि वो गवर्न करे, वो राज करे या फिर वो मेजर डिसीजन ले।
उनका एक ही रोल होता है और वो रोल होता है कि वो गवर्नमेंट को प्रोड्यूस करे, गवर्नमेंट को किसी तरह से क्रिएट करे। इसका मतलब है कि वो पॉलिटिकल इश्यूज़ को डिसाइड नहीं करते, ठीक है, और ना ही वो लीडर्स को चुनते हैं डिसीज़न लेने के लिए। वो लीडर्स को इसलिए चुनते हैं ताकि लीडर्स उनके लिए डिसीज़न ले। कहने का मतलब है उनके फेवर में, यानी उनके वेलफेयर के लिए डिसीज़न ले, इसलिए लीडर्स को चुना जाता है। और हर Democracy सोसाइटी में हमें ये चीज़ देखने को मिलती है और Schumpeter इसी को डेमोक्रेटिक मेथड कहते हैं। तो इस तरह से जो Elite थ्योरी में कमियां रह गई थी, जो Elite को अलग और Democracy प्रोसेस को अलग कर देती थी और दोनों को ऑपोजिट खड़ा कर देती थी, Democratic Elitism उसको दोबारा मिलाने की कोशिश करती है, जो ये बताती है कि Elite एक्चुअली Democracy को प्रोटेक्ट करते हैं। Democracy की धारणा जो क्लासिकल एलिटिस्ट थिंकर्स ने समझी है उसमें काफ़ी कमियां रह गई है। तो Democracy में अगर Elite पाए जाते हैं तो इसमें कुछ गलत नहीं है, अगर वो Elite लोगों के फेवर के लिए काम कर रहे हैं, लोगों की वेलफेयर के लिए काम कर रहे हैं, क्योंकि ये Democracy है जिसमें लोग फोर्स कर सकते हैं Elite को कि वो उनके फेवर के लिए काम करें। अगर वो नहीं करते तो वो उन्हें रिमूव भी कर सकते हैं, जे Schumpeter कहते हैं, और इसके साथ Karl Mannheim भी यही कहते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। इस वीडियो की रिक्वेस्ट की थी शाहरुख हुसैन ने। अगर आप भी इस तरह की वीडियो चाहते हो तो आप कमेंट कीजिए किसी भी एक टॉपिक पर पॉलिटिकल साइंस के, और उस कमेंट को अगर आप सपोर्ट करते हो तो उस कमेंट के नीचे टाइप कीजिए प्लस वन लिखकर अपनी वोट दीजिए। एक स्टूडेंट को एक ही वोट मिलेगा, जिस कमेंट को सबसे ज़्यादा वोटिंग होगी हम उन पर वीडियो बनाएंगे। तो इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.